नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का stock for money YouTube channel पर। बात करने जा रहा हूं दोस्तों डिनर सेट बनाने वाली कंपनी, डिनर सेट रिलेटेड और भी प्रोडक्ट्स कंपनी बनाता है और कंपनी का नाम, नाम है LA OPALA RG LTD। Company जबरदस्त है, लगातार अपने बिजनेस को एक्सपांड करता है, कर रहा है दोस्तों, और ये कंपनी लगातार कैपेक्स भी कर रहा है। कंपनी जबरदस्त तरीके से बाउंस बैक करके अपना क्वार्टर टू रिजल्ट, जी हाँ दोस्तों, एक धमाकेदार रिजल्ट कंपनी पेश किया था। पहले कंपनी का क्वार्टर टू रिजल्ट को थोड़ा सा मैं आपको दिखाऊंगा, इसके बाद कंपनी के रिलेटेड और कुछ पॉइंट और कुछ पैरामीटर के हम ऊपर बात करेंगे जो कि दोस्तों इस कंपनी को और भी ऊंचाइयों तक ले जा सकते हैं। सीधे कंपनी का जो क्वार्टर टू रिजल्ट है ये कैसा था, इसके झलक थोड़ा सा हम देख लेते हैं। अगर देखेंगे, ये देखिए हम सीधे रिजल्ट में आ गए हैं। Quarter to 2022, quarter one F Y 2022। Total income आप देख पा रहे हैं दोस्तों, टोटल इनकम में 37 करोड़ से 97 करोड़ यहाँ पर आया है। 160.76% की जबरदस्त जंप यहां पर दिखाया था कंपनी। नेट प्रॉफिट देखिए 208% का जंप, 8 करोड़ से सीधा 27 करोड़ यहां पर दर्ज हुआ था। ईपीएस 0.80 से बढ़ के टू रुपीज फोर्टी सिक्स पैसे यहां पर आया था। 207.50% की यहां पर बढ़त कंपनी दिखाया था। क्यू वन क्यू बेसिस पे अगर हम देखेंगे एक जबरदस्त ग्रोथ यहां पर कंपनी के जो है दोस्तों रिजल्ट में देखने के लिए मिला था। बट अगर मैं बात करूं इसकी जो रिजल्ट को वाई ऑन वाई बेसिस पे, वाई ऑन वाई बेसिस पे क्या कर रहा है कंपनी, यहां पर आप देख पा रहे हैं इसमें भी बेहतरीन ग्रोथ है, 129.61% टोटल इनकम में, दो सौ सत्तर दशमलव बीस टू जीरो परसेंट नेट प्रॉफिट में, ईपीएस में देखिए 267.16% की ग्रोथ और जंप यहां पर देखने के लिए मिला था। बट दोस्तों इसकी अगर हम एफ वाई दो हज़ार इक्कीस आफ्टर सिक्स मंथ, सिक्स महीने के बाद का जो परफॉर्मेंस को देखेंगे, यहां पर देखिए ये कितना था, 53 करोड़ सिर्फ था 21 के 6 महीने के बाद, बट 2022 के 6 महीने के बाद यहां पर आ गया था देखिए 134 करोड़, इसमें 153.06 करोड़ का यहां पर जंप है। नेट प्रॉफिट में भी देखिए 732.05% की जंप, ईपीएस आप देख पा रहे हैं इसमें भी 735.90% आफ्टर 6 मंथ, दोनों फाइनेंशियल ईयर की आफ्टर 6 मंथ का आप परफॉर्मेंस यहां पर आपके सामने है, कंपनी कैसे दिखाया था ये यहां से आप अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तों। कंपनी बाउंस बैक कर चुका है और आने वाले समय में भी, आने वाले जो क्वार्टर कंपनी का आने वाले हैं यहां पर भी कंपनी ऐसा परफॉर्मेंस दिखा सकता है। इसकी क्या गारंटी है दोस्तों, हंड्रेड परसेंट गारंटी है, क्योंकि कंपनी काम ही ऐसा कर रहा है। कंपनी का कुछ मैं दोस्तों डेवलपमेंट ऊपर के ऊपर अगर बात करूं, यहां पर देखिए new capex to add growth for next three years, एक क्वार्टर नहीं, दो क्वार्टर नहीं, आने वाले तीन साल तक का विजन तैयार है। ग्रीनफील्ड एक्सपांशन एट सितारगंज, हम देखिए एंड उत्तराखंड is completed, expansion हो चुका है, जहां से commercial production will commence during quarter four F Y दो हज़ार बाईस। यहाँ पर देखिए ये यहाँ से जो है यहाँ का ऑपरेशन भी चालू हो गया, यहाँ से प्रोडक्शन भी चालू हो जाएगा। Minor delay has been count inability of team, देखिए थोड़ा सा डिले यहाँ पर है जो कि यूके और इटली से आने वाले थे team. LOG has retained 25% of the machinery cost, देखिए सब पेमेंट नहीं किया है जो कि 200 मिलियन है until the production of commence. ऐसा नहीं है कि यहाँ पर जो दोस्तों यहाँ पर जो प्लांट बिठाने वाला है उसको झूठ बोल के चला जाएगा, ये टोटली अपने सेफ हैंड में है। 200 मिलियन यहाँ पर कंपनी यहाँ पर जो है दोस्तों ब्लॉक करके भी रखा है टोटल कॉस्ट का। नेक्स्ट में अगर बात करूं कंपनी का जो और कुछ पॉइंट के ऊपर मैं चलूं, ये देखिए total capex R S one point three five billion देखिए कर रहा है, जो कि with capacity of 11,000 ton, जहां से 11,000 टन की कैपेसिटी है। At peak this capacity will yield sales of R S one point eight billion. देखिए पीक क्षेत्र में जैसे ये ऑपरेशन हो जाएगा वहां से 1.8 बिलियन यहां पर आने के सेल्स आने की संभावना है। Apart from this the company is setting up capacity of borosilicate glass over next 18 months. देखिए बोरोसिलिकेट ग्लास प्लांट भी करेगा जो आने वाले 18 महीने में ये तैयार हो जाएगा। कैपेक्स ऑफ 700 मिलियन, जहां 700 मिलियन कैपेक्स कर रहा है। एट पीक यूटिलाइजेशन यहां से भी 1.3 से 1.4 बिलियन सेल्स कंपनी कर लेगा। नेक्स्ट क्या है, this two capacity addition will driving growth for next two three five years. ये दोनों कैपेसिटी अगर फुल हो गया दोस्तों, यहाँ पर फुल फ्लेज में अंडर ऑपरेशन आ गया, तो ये आने वाले तीन से पांच साल तक और भी कंपनी को ऊंचाइयों तक ले जा सकता है। Demand scenario strong as ever, demand तो स्ट्रांग है और ये रहेगा भी। नेक्स्ट है दोस्तों कंपनी ई कॉमर्स के में ये टोटल फोकस कर रहा है। देखिए renewed focus on e commerce, management has sharpened its focus on e commerce channel, e commerce channel में फोकस कर रहा है और मैनेजमेंट भी यही चाह रहा है। The company is reworking on its online catalogue, building better home page for its website and has recently done fresh agreements with Flipkart and Amazon. देखिए फ्रेश एग्रीमेंट जो ई कॉमर्स चैनल है फ्लिपकार्ट और अमेजन के साथ भी कंपनी कर चुका है। La Opala will have separate page of its brand on Amazon and Flipkart from January 2020 से एक सेपरेट पेज भी यहां से खुलने लगेगा जो कि ला ओपाला का ही होगा अमेजन और फ्लिपकार्ट में।
Current sale contribution from this channel is five to six percent of total sales. अभी की अगर बात करेंगे पांच से छह परसेंट है टोटल सेल्स का, but with the current rework sale from e commerce channel will be double. यहां से बारह परसेंट या चौदह परसेंट यहां से दोस्तों सेल्स आने की संभावना जो है मैनेजमेंट की ओर से यहां पर आ रहा है, ये मैनेजमेंट जताया, मैनेजमेंट की ओर से जताया जा रहा है। कुल मिला के अगर देखेंगे दोस्तों कंपनी जबरदस्त वर्क कर रहा है, जबरदस्त अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए कंपनी लगातार काम करते हुए दिख रहा है। ऐसे में कंपनी का आने वाला क्वार्टर्स भी दोस्तों शानदार हो सकता है, मुझे तो ऐसा बिल्कुल लगता है। नेक्स्ट बात करूंगा कंपनी का और कुछ पॉइंट के ऊपर। कंपनी देखिए अभी फोर ट्वेंटी थ्री रुपीस के प्राइस पर अभी ट्रेड कर रहा है और इसकी अगर 52 वीक हाई बात करेंगे ये 456 रुपीस यहाँ पर कंपनी हाई लगा, लगा चुका है। कंपनी की प्राइस परफॉर्मेंस को अगर हम देखेंगे, ये देखिए पिछले तीन साल में कंपनी 96.82% की रिटर्न है। एक साल की अगर बात करेंगे 77.34% है। पिछले तीन महीने में 35.88% की रिटर्न कंपनी दिया है। एक महीने की अगर बात करेंगे 13.36% यहाँ पर निकल के आ रहा है। कंपनी का अगर हम एवरेज डिलीवरी परसेंटेज को देखेंगे तो ये 26.70% एक महीना निकल के आता है। बाकी कंपनी का अगर हम दोस्तों नंबर्स को देखेंगे, ये देखिए ईयर वाइज परफॉर्मेंस में थोड़ा सा कंपनी डगमगा गया था। 2019 में 278 करोड़ रेवेन्यू आया था टोटल, बट यहाँ पर धीरे धीरे कंपनी का परफॉर्मेंस थोड़ा सा रेवेन्यू में डाउन होते जा रहा है। नेट प्रॉफिट में देखिए कंपनी का भी यहाँ पर 2021 में सिर्फ 49 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी दर्ज किया है। बट दोस्तों कंपनी जो लगातार काम कर रहा है, आने वाले समय में मुझे लगता है ये वाला ग्राफ जो है ये बड़ा ही नजर आएगा। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है। 65.64% की होल्डिंग प्रमोटर रखते हैं, कोई भी शेयर इनका प्लेस होते हुए भी नहीं दिख रहा है। एफआईआई देखिए 6.14% की होल्डिंग अब इनके पास है। डीआईआई भी होल्डिंग रखते हैं 15.08% दोस्तों आप यहां पर अंदाजा लगा सकते हैं सबका इंटरेस्ट इस कंपनी के ऊपर अब बढ़ रहा है। 13.14% देखिए रिटेल इन्वेस्टर अपना होल्डिंग रखते हुए दिख रहे हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न वाइज भी अगर देखेंगे कोई भी खराबी यहां पर कंपनी के ऊपर नजर नहीं आ रहा है। टोटल रिजर्व 643 करोड़ है, कर्जा लॉन्ग टर्म में जीरो नजर आ रहा है। शॉर्ट टर्म की अगर कर्जा देखेंगे थोड़ा सा यहां पर देखिए कंपनी का एक करोड़ का कर्जा सिर्फ यहां पर दिख रहा है। बाकी कंपनी का जो कैश है फोर करोड़ है और करंटली कंपनी 299 करोड़ का Investment करके भी रखा है। टोटल एसेट बढ़ के 741 करोड़ हो गया है। शानदार बैलेंस शीट है और ये कंपनी भी बढ़िया है दोस्तों, और फ्यूचर आउटलुक भी यहाँ पर जबरदस्त नजर आ रहा है। ऐसे में आप बिल्कुल इस कंपनी के ऊपर नजर बना के चल सकते हैं। गिरावट में भी आप इसमें तो दोस्तों यहाँ पर बाइंग करके चल सकते हैं। बाकी कंप्लीट डिसीजन तो आपके खुद का ही होगा। आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक कर देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।